और बड़ी खबर आपको बताए है अस्वक्त की बड़ी खबर आरे है मुक्यमंतर होगी आदतनाथ को लेकर सर्किट हाउस पहुँचे मुक्यमंतर योगी आदतनाथ वरार्जी से बड़ी खबर आपको उतारें सरकेट हाउस पहुचें सीम क्योंकी प्रपीम मोदी के कारक्रमस्थल का निरिक्षन करेंगे साथ-साथ आपको उताएंगे साथ चलाएं को प्रपीम का वरार्जी दोरा प्रस्तावित है और उसी को लेकर वरार्जी पहुचे हुए मुक्यमंतरी योगी आदतनाथ तमाम तयारियों को लेकर निरिक्षन करते वे नजर आएंगे कारक्रमस्थल पर तयारियों को लेकर जानकारे तमाम दुशान देश जो है वो देते हुए नजर आएंगे सर्केट हाउस की तस्वीर आप देख रहे हैं वरार्सी सी ये बड़ी कबर आपको उतारे हैं सर्केट हाउस पहुचे है मुक्यमंतरी योगे आधित राद सुशान्त इसक्वर पर जादा जानकारी के साथ अमारे साथ चुड़े हैं सुशान्त क्या कुछ अपडेट मुक्यमंतरी वरार्सी पहुच चुके हैं सर्केट हाउस की तस्वीर बह देख पा रहा हुँ क्या कुछ आज का उनका कारिकरम तarna क्योंकि साथ जुलाई को प्रधान मंतरी नरेंदर मोधी आसकते हैं देखे प्रधान मंतरी नेंद्र मोदी को दो दिवसिय दोरे पे अपने सज्दिय अच्छेतर वारानसी में आना है साथ जुराई को और आठ जुराई को वो यहां से प्रस्थान कर जाएंगे पर उससे पहले जब वाजितपूर जो जगह है जहाँ पर इस वक्त मैं खड़ा हूँ यहीं पर प्रधान मंतरी की एक जनसभा होनी है माना जा रहा है कि मिसन 2024 के तयारियों का शंखेनाद प्रधान मंतरी इसी जनसभा से इसी मैदान से करेंगे और जहाँ पर जनसभा होनी है वहाँ पर कुस दिर पहले मुख्य मंतरी योगी आयतात पहुचे थे और उन्होंने आधिकारियों से और संगठन के कारिकरताओं से पताधिकारियों से जन कर ली कि किस तरीके से जनसभा की यहाँ पर तयारी की गई है यह भी बताया गया है कि 50,000 लोगों की वहाँ पर आने की व्योस्ता की गई है यानि कि इस जनसभा को जो 95,000 समोधित करेंगे और लगबग 3,000 करोड का जो तोफा सिरान्यास और लोकारपन के रूप में वारानसी को देंगे उसी जनसभा स्थल से तो वहाँ पर 50,000 लोगों की आने की व्योस्ता की गई है एक तरीचे कैसे अगर चुनावी की चस्मे से देखे क्योंकि चुनावी साल सुरू हो चुका है साल 2024 में चुनाव होना है 16 माई को दिन होगा 16 माई 2024 जब वहाँ पर संसत गठन होनी होगी यानि कि आव एक साल से भी कम का समय बचा है चुनाव में और पूरी तरीके से आधा बिहार को यहां से कवर किया जाता है तो एक तरीके से मिशन 2024 की तयायों का संखनाज जो है वो प्रधान मंतरी साज जुराई को वाजित पूर के इस मैदान से करने वाले हैं पर उससे पहले मुक मंतरी यहां पर पहुचे हुए है और लगातार वहाँ पर जो 3000 क्रोड की योजनाए हैं उसकी वारे में जानकर ले रहे हैं सरकीट हाउस में बैठक हो रही है कि जिन योजनाओ का लोकारपन असी राणियास होना है उन योजनाओ की जमीनी इस्तिति किया है और किस तरीके से प्रधान मंतरी नरेंदर मोदी यहां पर जब चुनावी साल में तोफात देंगे तो वो किस तरीके से जमीनी हकिकत पे आम पार्टी को भी फाइदा पहुचाएगा इन सारी चीजों को लेकर के पार्टी के पता अधिकारी भी रहेंगे जो उस विभाग के जो अधिकारी है जो नर है वो भी रहेंगे नोडल अधिकारी भी रहेंगे और वारनसी के कमिश्टर और दिरामेश्ट भी रहेंगे साथ ही लॉइन ओर्डर पर भी चर्चा होगी सावन का महीना है तो जाहिए से बात है सावन के महीने में भारी भरकम यहां पर विलाते हैं तुमाम जानकारी के लिए आपका बेहत शुक्रिया